तो नमस्ते मेरे दोस्तों, तो इस वीडियो में हम बात करेंगे एनटीपीसी की एग्ज़ाम की स्टेजेस की। आप में से कई लोग फॉर्म भर चुके होंगे और कुछ अभी भर रहे होंगे। चौदह नौ से तेरह दस तक फॉर्म भरे जा रहे हैं। एनटीपीसी जो भी ग्रेजुएट पास है वो बंदे भर सकते हैं, उम्र अट्ठारह से छत्तीस साल हो, लड़के हो लड़कियां हो। ठीक, फॉर्म भरने के बाद आपके दिमाग में सवाल आएगा, यार थोड़ा सा आइडिया लग जाता कि आगे क्या क्या होना है, भविष्य में इस एग्जाम के क्या क्या होएगा। ठीक है, तो सबसे पहले दोस्त आपके सामने स्टेज वन में आएगा CBT one, computer based test one. ठीक, सौ सवाल होंगे, नब्बे मिनट का समय होगा, नब्बे प्लस का टारगेट लेके चलना है आउट ऑफ हंड्रेड। ठीक, क्यों? क्योंकि देखिए सीट कम है, ये ऊंट के मुंह में जीरा वाली सीट है। रेलवे एक इतना बड़ा डिपार्टमेंट है, बहुत बड़ा, ठीक है, लाखों वर्कर हैं उसमें, और चार पाँच साल बाद भी सिर्फ आठ हज़ार पोस्ट, ये कोई ज़्यादा नहीं है। आठ हज़ार एक सौ तेरह पोस्ट है इसमें, वो कोई ज़्यादा नहीं है। ठीक है, ज़्यादा निकालनी चाहिए थी यार, इतनी तो हर साल इससे ज़्यादा तो बैंक में निकल जाती हैं, एसएससी में निकल जाती हैं। चलिए, बीस गुना कैंडिडेट लिए जाएंगे और कट ऑफ बयासी तिरासी के ऊपर ही जाएगी। ठीक है, तो टारगेट आपको नब्बे प्लस लेके चलना है। स्टेज टू की बात करें, यानी जो भी इस एग्जाम को पास कर लेंगे और अगले एग्जाम में आएंगे तो सीबीटी टू पड़ेगा, जिसमें कि एक सौ बीस सवाल होंगे और नब्बे मिनट का ही समय होगा। यहाँ पर आपको एक सौ बीस में से एक सौ पाँच प्लस का टारगेट लेके चलना है सिलेक्शन के लिए। स्टेज थ्री में क्या होगा, अगर आपने कुछ ऐसी पोस्ट सेलेक्ट करी है जिसमें कि साइको टेस्ट होना है तो आपका साइको टेस्ट होगा, अगर आपकी टाइपिंग टेस्ट होना है तो आपका टाइपिंग टेस्ट होगा, और कुछ नहीं होना तो कुछ नहीं होगा, शांति से बैठे रहेंगे। इसके बाद आपके डॉक्यूमेंट वेरीफाई करे जाएंगे और लास्ट में होगा आपका मेडिकल। अब आप कहेंगे यार सीबीटी वन और सीबीटी टू में आपने सवालों की संख्या तो बता दी, पर सब्जेक्ट कौन सा कितने नंबर का आएगा। ठीक है, तो यहाँ पर हम देख लेते हैं सीबीटी वन। यहाँ पर सबसे पहले तीन सब्जेक्ट है सिर्फ हमारे सामने, मैथ है हमारे सामने, रीजनिंग है हमारे सामने, जीए है। तीस की मैथ, तीस की रीजनिंग और चालीस की जीए, कुल मिला के हो गए सौ नंबर, जिसमें से कि हमको नब्बे प्लस का टारगेट लेकर चलना है। मैथ स्कोर में दोस्तों सभी लोग स्कोर कर लेंगे, ऐसी कोई खास बात नहीं है। मैथ और रीजनिंग सभी की अच्छी हो जाती है। एनटीपीसी का जो एग्जाम का डिसाइडर होगा सिलेक्शन का, वो होगा जीए। जिसकी जीए अच्छी होगी वो आगे निकल जाएगा, जिसकी जीए कमजोर होगी वो थोड़ा सा पीछे रह जाएगा। और जीए में बहुत सारे सब्जेक्ट हैं, साइंस भी है, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी, करंट, ठीक है, बहुत सारे सब्जेक्ट हैं। ठीक, कर, कट ऑफ एट्टी प्लस ही जाएगी, ठीक है, एट्टी के आसपास भी नहीं, उससे तीन चार नंबर ऊपर ही जाएगी। और सिलेबस के, सिलेबस करने के साथ साथ रिवीजन भी करते चलें। अब आप कहेंगे ये क्या कह रहा हूँ मैं, समझ में नहीं आया। तो मेरे दोस्त ये कह रहा हूँ मैं, जैसे जैसे आप मैथ पढ़ेंगे, रीजनिंग पढ़ेंगे, इसके अलावा साइंस भी पढ़ेंगे, जीके भी पढ़ेंगे, बहुत सारे सब्जेक्ट हो जाएंगे। अगर आप सिर्फ पढ़ेंगे पढ़ेंगे तो पीछे का भूलते चले जाएंगे। तो जैसे जैसे आप पढ़ते जाएं, साथ के साथ, जैसे मैंने पहले भी एक वीडियो में बताया था कि छः दिन आप पढ़ें और सातवें दिन आप सिर्फ और सिर्फ जो छः दिन पढ़ा है उसका रिवीजन करें। अब आप पूछेंगे बुक्स कौन से लें, तो मैं यहाँ पर आपको सजेस्ट कर देता हूँ कि ये Pinnacle पब्लिकेशन की बुक्स हैं रेलवे की, ठीक है, मैथ की, रीजनिंग की। फ़ायदा क्या है मैं यहाँ पर दिखा देता हूँ। चैप्टर वाइज सवाल हैं, टॉपिक्स हैं, हिंदी इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में डिस्क्रिप्शन में लिंक है। एल रेलवे के हर एग्जाम में के लिए एक ही बुक काफ़ी है, फिर आपको मैथ की अलग से दूसरे रेलवे के एग्जाम के लिए नहीं लेनी पड़ेगी। फायदा यह है कि जो क्वेश्चन है फिर उनके आंसर है और उसके बाद उनका डिटेल्ड explanation है और साथ साथ में short tricks भी हैं। मैथ में मैं बहुत ज़्यादा सजेस्ट नहीं करता हूँ short tricks का, पर हाँ रीजनिंग में मैं जरूर बोलता हूँ कि short tricks आप सीखिए क्योंकि वहां पर जरूरत पड़ती है। रीजनिंग के बाद सब्जेक्ट आ जाता है हमारा क्या, जनरल स्टडीज। जनरल स्टडीज में बहुत सारे सब्जेक्ट आ जाएंगे, मैं आपको इंडेक्स खोल के दिखा देता हूँ। ठीक, इंडेक्स में अगर आपको यहाँ पर कहाँ गया ये रहा, इंडेक्स में आप देख सकते हैं, अगर नहीं दिख रहा तो आप, आप देख लीजिए। Static GK, history, polity, geography, economics, physics, chemistry, biology, environment, science and technology, computer and current affairs, इतने सारे सब्जेक्ट हैं यहाँ पर। और इसमें फायदा क्या है, इसमें फायदा ये है कि आपकी एक साइंस की बुक भी है। साइंस आप चाहे तो उसी बुक में जो साइंस के सवाल दिए हैं वहां से कवर कर लीजिए, चाहे साइंस के सेपरेट ले लीजिए। और ध्यान रखिएगा साइंस में आपको फिजिक्स के न्यूमेरिकल भी करने हैं, ठीक है। तो इस तरह से आप अपने बुक्स के हेल्प से सीबीटी वन को कंप्लीट करेंगे। आगे चलते हैं, सीबीटी टू आएगा। सीबीटी टू ऐसा समझ लीजिए, देखिए एनटीपीसी सिंपल भाषा में जो सीजीएल की तैयारी कर रहा है उसकी एनटीपीसी की तैयारी ऑटोमेटिक चल रही है। सीबीटी टू में सेम सब्जेक्ट है, इसीलिए मैं कह रहा हूँ सीबीटी वन में ही सब्जेक्ट को इतने अच्छे से पढ़ लीजिए कि सीबीटी टू में आपको बहुत ज़्यादा समस्या ना आए। इसमें पैंतीस की मैथ आएगी, पैंतीस की रीजनिंग आएगी, पचास की जी आएगी। कुल मिला के बैठेंगे एक सौ बीस नंबर। एक सौ बीस में से आपको एक सौ पाँच प्लस का टारगेट लेकर चलना है, क्योंकि सीबीटी टू ही डिसाइडर है, यही मेरिट बनेगी। तो अगर आपके नंबर अच्छे रहते हैं तो सिलेक्शन का चांस बहुत ज़्यादा होगा। मेरे दोस्त आठ हज़ार वैकेंसी है मोटी मोटी, किसी एक आरआरबी में देखेंगे तो ऑन एन एवरेज आपकी पाँच सौ छः सौ वैकेंसी है सिर्फ, और उन पाँच सौ छः सौ में से फिर बट जाती हैं, एक कुछ सी सी टी एस, कुछ स्टेशन मास्टर, कुछ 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 कुछ, फिर उसमें कैटेगरी वाइज बढ़ जाती हैं। तो बहुत ही कम कम सीट्स बचती हैं, कुछ ज़्यादा नहीं होगा। इससे पहले लेवल सिक्स और लेवल फाइव यानी कि अलग अलग लेवल का अलग अलग एग्जाम होता था सीबीटी टू में जाकर, पर अब से इन्होंने कर दिया है कि नहीं कॉमन ही ले लेंगे। पोस्ट वाइज मेरिट बनेगी। पोस्ट वाइज मेरिट का मतलब है कि जैसे एक पोस्ट निकली है स्टेशन मास्टर, उनकी अलग मेरिट निकलेगी, हर पोस्ट की अलग मेरिट निकलेगी। वो डिपेंड करेगा वो वैकेंसी उस आरआरबी में कम है या ज़्यादा है। कम होगी तो मेरिट थोड़ी सी बढ़ जाएगी, पोस्ट ज़्यादा होंगी तो मेरिट थोड़ी सी घट जाएगी। सीबीटी टू के बाद स्टेशन मास्टर जैसे पोस्ट में साइको टेस्ट होगा। अब आपके मतलब अभी क्योंकि आपने कभी साइको टेस्ट नहीं दिया इसलिए आपको इसका बहुत ज़्यादा आइडिया नहीं होगा। एक बेसिक आइडिया दे देता हूँ, जैसे सिंपल से गेम होते हैं, आईक्यू लेवल जिसका अच्छा होगा वो ऑटोमेटिक उसको पास कर लेगा। पांच टेस्ट होंगे, बीस सवाल होंगे, हर सवाल, हर टेस्ट में मिनिमम टी स्कोर आपको बयालीस लाना है। मेरिट अगर आपका साइको टेस्ट भी हो रहा है स्टेशन मास्टर के लिए, मेरिट कैसे बनेगी, सीबीटी टू का सत्तर परसेंट जुड़ेगा और साइको टेस्ट का थर्टी परसेंट जुड़ेगा।
अभी आपको साइको टेस्ट की चिंता करने की कोई जरूरत नहीं, जब आपका सीबीटी टू पास हो जाएगा उसके बाद साइको टेस्ट, बहुत सारे जो टेस्ट सीरीज वगैरह हैं, ठीक है, वो आ जाएंगी अपने आप, आपको बस प्रैक्टिस करनी है। इसके बाद जो बच्चे टाइपिंग, जैसे कि senior clerk cum typist, junior account assistant cum typist की पोस्ट पर जाएंगे, उनका टाइपिंग टेस्ट होगा। ये सिर्फ क्वालिफाइंग नेचर का है, इसके नंबर नहीं जुड़ेंगे, ठीक है। अगर आप इंग्लिश की टाइपिंग करेंगे तो थर्टी वर्ड पर मिनट, हिंदी की टाइपिंग करेंगे तो ट्वेंटी फाइव वर्ड मिनट। कंप्यूटर के ऊपर आपको ये टाइपिंग कराई जाएगी। आपको घर पे बैठ के जब यहाँ तक पहुंच जाओ तो टाइपिंग की प्रैक्टिस करनी है। टारगेट लेके चलना है इंग्लिश में चालीस वर्ड पर मिनट, क्योंकि जिससे कि अगर एक दो वर्ड गलत भी हो जाते हैं तो वहां पर तब भी आप क्वालिफाइंग के ऊपर हो। हिंदी में टारगेट आपको लेके नहीं चलना है थर्टी प्लस का। कंप्यूटर पर प्रैक्टिस करनी है, ठीक है, पर्सनल कंप्यूटर पर। जो बच्चे इसको पास कर ले जाएंगे उनके होगा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन। अब आप में से बहुत सारे बच्चे ऐसे कहेंगे, सोचेंगे, डरेंगे, पर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में कुछ नहीं होता। अगर आपके डॉक्यूमेंट्स में सारी सही स्पेलिंग्स वगैरह हैं, कोई समस्या नहीं, फॉर्म सही भरा था तो कुछ होगा ही नहीं। अगर फिर भी कहीं मिस्टेक है, आप सोचे मेरे आधार में ऐसा और उसमें वैसा, इसमें वैसा है, तो कुछ नहीं होगा। कुछ बात आती है तो एफिडेविट बन जाता है, वो सौ रुपए के जो वकील नोटरी में बनाते हैं। मान लीजिए कुछ मिस्टेक है तो आप उसमें इस तरह से एफिडेविट बना सकते हैं कि मान लीजिए आपका नाम अजय पाल सिंह है और बाकी सब जगह पर अजय सिंह है पर एक जगह पर अजय पाल सिंह है, तो आप एक इस तरह का एफिडेविट बना सकते हैं कि मेरा असली नाम अजय सिंह है, परंतु इस एफिड इस डॉक्यूमेंट में किसी वजह से गलती से अजय पाल सिंह हो गया है, परंतु मेरा असली नाम अजय सिंह ही है, ठीक है। इस तरह से वो एफिडेविट एक्सेप्ट हो जाते हैं। और इसके अलावा अगर आपका कोई कास्ट सर्टिफिकेट है, कोई इनकम सर्टिफिकेट है, इस तरह के लग रहे हैं, तो वो स्टेट लेवल के नहीं चलेंगे, वो सेंट्रल लेवल के चलेंगे, क्योंकि केंद्र सरकार की नौकरी है। तो अगर आप सोचें कि मेरा तो यूपी गवर्नमेंट या फिर मेरा झारखंड गवर्नमेंट या फिर मेरा राजस्थान गवर्नमेंट का बना हुआ है, तो कोशिश करिएगा उसको केंद्र सरकार का नेशनल लेवल का बना लीजिए। इसके बाद दोस्त मेडिकल होता है, लास्ट में मेडिकल होगा। मेडिकल में देखो मैंने पांचों पोस्ट का अलग अलग मेडिकल डाल दिया है। Chief commercial cum ticket supervisor का B two, station master A two, train manager A two, assist दोनों टाइपिंग वाली पोस्ट में सी टू कैटेगरी का मेडिकल। अब आप सोचेंगे यार ये मेडिकल की कैटेगरी से क्या मतलब है, कोई मतलब नहीं, कोई खास समस्या नहीं है। आप सर्च कर लीजिएगा रेलवे का मेडिकल, वरना मैंने मेडिकल के ऊपर वीडियो भी बना रखी है, आप वहां पर जाकर देख सकते हैं। आपकी आंखों के ऊपर डिपेंड करता है। मान लीजिए आपकी आंखें बिल्कुल सही है, सिक्स बाई सिक्स है, परफेक्ट है, तो वो ए वन कैटेगरी का मेडिकल होता है। सिक्स बाई नाइन है बिना चश्मे के तो वो ए टू कैटेगरी का मेडिकल होता है। चश्मे के साथ सिक्स बाई नाइन है तो वो ए थ्री कैटेगरी का मेडिकल होता है। इस तरह से आंखों की कमजोरी के हिसाब से मेनली मेडिकल डिसाइड होता है रेलवे में, क्योंकि यहाँ पर आंखें ही मेन होती हैं। तो उम्मीद है आपको ये सब समझ में आया होगा। मेरा बताने का आपको सिर्फ इतना सा मकसद था कि आपको पता चले कि आपके सामने क्या-क्या स्टेजेस आनी है। तो कुल मिला के ये पांच स्टेजेस आपको आनी है। जो बच्चे मेडिकल पास आउट हो जाएंगे, मेडिकल में आपकी काफ़ी सारी चीज़ें देखी जाएंगी। मेडिकल में आपकी आंखें देखी जाएंगी, आंखों के कई सारे टेस्ट होंगे। पास के नज़र का टेस्ट होगा, दूर की नज़र का टेस्ट होगा, बाइनाकुलर टेस्ट होगा जिसमें कि कुछ हरी बत्ती लाल बत्ती दिखाई जाती हैं। इसके अलावा आपका ईसीजी, ब्लड शुगर टेस्ट होगा और शुगर टेस्ट होगा, बीपी टेस्ट होगा, कई सारे इस तरह के आपके टेस्ट होंगे। तो मेडिकल में ऐसा कुछ खास नहीं है कि आप कुछ चेंजेस कर लो, बस इतनी सलाह रहती है। हालांकि ये तो बहुत बाद की बात है कि खाली पेट जाना मेडिकल के लिए, तो आधी चीज़ें अपने आप सही हो जाएंगे। तो ये था एनटीपीसी की EXAM STAGES. उम्मीद है आप लोगों को कुछ ना कुछ इससे हेल्प मिली होगी, गाइडेंस मिला होगा, एक आइडिया लगा होगा कि आपके सामने कौन-कौन सी स्टेजेस आने वाली हैं। तो अगर आपको अभी भी कोई कंफ्यूजन हो, कोई सवाल हो, सीधे कमेंट में पूछो और मैं देख लूँगा, तो भाई रिप्लाई ज़रूर करूँगा।